नमस्कार, ये Dharma Rahasya है और मैं DR RAJEEVNisprih आपसे बात कर रहा हूँ अपने चैनल Dharma Rahasya with DR RAJEEVNisprih के माध्यम से। कई लोगों ने व्हाट्सएप के माध्यम से और फ़ोन से दुर्गा सप्तशती के मंत्रों के विषय में बात की है। उन्होंने पूछा है कि इन मंत्रों का शापोद्धार या कीलकन किस प्रकार समाप्त किया जाए, क्योंकि ये मंत्र कीलकित हैं और इनका लाभ प्राप्त नहीं हो पाता है, तो किस प्रकार से हम इनके कीलकन को समाप्त करें या इनका शापोद्धार करें। दुर्गा सप्तशती का ही एक उपाय मैं आपको बताता हूँ। यद्यपि रुद्रयामल तंत्र के अनुसार या वशिष्ठ जी के अनुसार उनके शापोद्धार की कई विधियाँ उसमें दी हुई हैं, लेकिन वो सारी विधियाँ आपके लिए पुनः क्लिष्ट हो जाती हैं, आपके लिए पुनः जटिल हो जाती हैं और उसमें अगर कोई गलती आप करते हैं तो फिर से वही परेशानियाँ आपको उठानी पड़ती हैं और ये पता चल नहीं पाता कि वास्तव में शापोद्धार या उनका कीलकन समाप्त हुआ है कि नहीं हुआ है। तो इसलिए एक ऐसी विधि मैं आपको बताता हूँ जो सर्वसाधारण के लिए, हर व्यक्ति के लिए, हर गृहस्थ के लिए बहुत सरल है, बहुत साधारण है और एक आस्थावान व्यक्ति उसे आसानी से कर भी सकता है। इस विधि का जो संदर्भ है वो दुर्गा सप्तशती के कीलक स्तोत्र में दिया गया है और स्वयं भगवती या स्वयं महादेव के मुख से ये बात निकली है। तो इसको हम किस प्रकार से करेंगे वो आप समझ लीजिए कि इस विधि को करने के लिए आप किसी भी कृष्ण पक्ष की चौदस के दिन आप कर सकते हैं या जो तीन महारात्रियाँ दी हैं उनमें से किसी भी दिन कर सकते हैं। उसमें आपको ये करना है कि जो भी आपकी आय है, जो भी आप धनोपार्जन करते हैं, जीविकोपार्जन करते हैं अपने परिवार को चलाने के लिए, लेकिन वो जीविकोपार्जन या धनोपार्जन आपका श्रेष्ठ विधि के द्वारा होना चाहिए। उसमें कोई ऐसा कार्य अनुचित आप नहीं करेंगे जिससे एक अनुचित विधि के द्वारा धनोपार्जन किया गया हो, यानी बेईमानी का धन उसमें सम्मिलित नहीं होना चाहिए कि आपने बेईमानी की, आपने चोरी की, आपने गलत तरीके से, से धनोपार्जन किया और उसका उपयोग इस विधि में किया, तो उसका फिर कोई लाभ आपको प्राप्त नहीं होगा। ये विधि केवल उन व्यक्तियों के लिए है जो माँ भगवती के बताए रास्ते पर उनकी भक्ति करते हुए और केवल अपने गृहस्थ पालन के लिए, मैं भी भूखा ना रहूँ, साधु न भूखा जाए, इस नियम का पालन करते हुए जो धनोपार्जन करते हैं और किसी प्रकार की गलती की संभावना से बचते हैं, तो वो लोग इस विधि को कर सकते हैं। तो इसमें आप उपार्जित धन को उनके चरणों में रखते हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं कि हे माँ, ये मेरे स्वयं के श्रम से, आपके आशीर्वाद से कमाया गया धन है, इसको आप स्वीकार करें। इसमें से मैं दशांश या एक प्रतिशत या दो प्रतिशत, जो भी कोई प्रतिशत आप बनाना चाहते हैं, ये आपके चरणों में मैं समर्पित करता हूँ और शेष धन को आपसे दान स्वरूप प्राप्त करता हूँ। आप इस शब्द का इस्तेमाल अवश्य करें कि आप माँ भगवती से उन्हीं के द्वारा, क्योंकि जो भी देती हैं वो स्वयं देती हैं, तो आप उनको अर्पित करके उसे दान स्वरूप उनसे ग्रहण कीजिए और उसके द्वारा अपना जीविकोपार्जन कीजिए। उस जीविकोपार्जन में गाय के लिए, अतिथि के लिए अवश्य उसमें से भाग निकालिए। जो ऐसे व्यक्ति हैं जो किसी पर निर्भर रहते हैं, जिनका समाज में कोई नहीं है, ऐसे व्यक्तियों पर ध्यान दीजिए। ये सब कार्य करते हुए और सच्चरित्र होकर के आप धर्म के मार्ग पर चल करके अपने जीविका को चलाइए, अपने परिवार को चलाइए और माँ भगवती की शरण को प्राप्त कीजिए। तो जो भी आप मंत्र करेंगे वो सब उनका शाप उद्धार स्वयं हो जाएगा, वो भगवती स्वयं कर देंगी। ये एक बहुत साधारण विधि है, जैसे कोई भी गृहस्थ व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति कर सकता है, बशर्ते इन नियमों का पालन वो करे। इस वीडियो में इतना ही। मैं समझता हूँ कि ये वीडियो आप तक पहुँच गई होगी, ये मेरी बात आप तक पहुँच गई होगी। तो इन नियमों को पालन करते हुए आप इस कार्य को करें, या फिर किसी गुरु से या किसी ऐसे व्यक्ति से जिसने इन मंत्रों का जाप किया, उससे आप दीक्षा लेकर के भी कर सकते हैं, तो आपको मंत्रों का लाभ अवश्य प्राप्त होगा। इस वीडियो में इतना ही। लगातार देखते रहिए Dharma Rahasya with DR RAJEEVNisprih। नमस्कार, शुभ रात्रि।